Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं PSU सेक्टर की कंपनियों के बारे में और हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी कंपनियों के अंदर फ्रॉड हो सकता है, ऑपरेटर गेम खेल रहा है तो आपका पैसा उनके अंदर डूब ना जाए, तो इसके अंदर हम जानकारी लेंगे। इस वीडियो में देखेंगे कि कौन सी कंपनियों में ऐसा हो रहा है। मैं ये अभी आपको क्लियर करना चाहूँगा कि सभी PSU कंपनियों के अंदर ये नहीं हो रहा है। कुछ यहाँ पे लगभग 12 से 15 कंपनियां ऐसी हैं जो PSU कंपनियां हैं, जो सरकारी कंपनियां हैं, जो बहुत बजिंग सेक्टर है, उनके अंदर ये खेल चल रहा है। तो कौन सी कंपनियां हैं और क्या ये खेल चल रहा है, पूरा वीडियो आपको देखोगे तब ये समझ में आएगा। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपसे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है। साथ में आप हमसे वहां पे अपने ट्रेड के बारे में सवाल कर सकते हो, उनका जवाब भी हम देने की कोशिश करेंगे। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंपनियां हैं। तो यहाँ पे मैं PSU पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग कंपनियां हैं उनकी बात करेंगे और ऐसी कंपनियां देखेंगे जो कंटिन्यूअसली यहाँ पे पिछले 6 महीने से 7 महीने से साल भर से अच्छा रिटर्न दे रही हैं। अच्छे का मीनिंग वहां से 30% से ज्यादा रिटर्न दे चुकी हैं। और कंपनियां रिटर्न तो दे चुकी हैं, लेकिन उन कंपनियों के अंदर जो फ्लोटिंग शेयर होता है ना, ठीक है, फ्लोटिंग शेयर यानी ट्रेडेबल जो शेयर्स होते हैं, ठीक है, वो बहुत कम है, कम है। यानी कि अगर किसी ऑपरेटर के पास 15-20 करोड़ रुपए हैं तो कंपनी की जो फ्लोटिंग जो शेयर्स होती हैं उनको वो अपने एक साइड में करके प्राइस को एक ही साइड में बहुत ज्यादा मूवमेंट करा सकता है। कहने का मीनिंग ये है कि कंपनी के पास जो ट्रेडेबल शेयर है ना वो बहुत कम है और जो प्रमोटर है वो गवर्नमेंट है, और प्रमोटर की हिस्सेदारी देखोगे तो 90% से ऊपर हिस्सेदारी है प्रमोटर की, और बहुत कम यहाँ पे ट्रेडेबल शेयर हैं जो यहाँ पे उन ट्रेडेबल शेयर्स को एक ही ऑपरेटर, कोई भी यहाँ पे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई म्यूचुअल फंड है, किसी पर्टिकुलर का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन कोई भी यहाँ पे ऑपरेटर उन शेयर को एक साथ बाइंग करके यहाँ पे प्राइस को मैनिपुलेट कर सकता है और ये हो रहा है, ठीक है। और ऐसी कंपनियां मैं बताऊंगा कि वो कंपनियां कंटिन्यूअसली घाटा कर रही हैं, उनके अंदर कोई रेवेन्यू ग्रोथ नहीं हो रही है, ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट है वो भी नहीं आ रहा है और प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी बहुत कम है या फिर न के बराबर है या माइनस में चल रही है। फिर भी वो कंपनियां यहाँ पे डबल कैसे हो गई, वो कंपनियां बहुत ज्यादा क्यों चल रही हैं? तो ऐसी कंपनियों को यहाँ पे इसलिए मैं चुना हूं, ऐसी कंपनियां इसलिए रिटर्न दे रही हैं जो मैंने आपको बताया कि जो ये फैक्टर है ना, फ्लोटिंग फैक्टर, ठीक है, ये फ्लोटिंग वाला ये बहुत कम है उन कंपनियों के अंदर, यानी ट्रेडेबल शेयर बहुत कम है और यहाँ पे जो ऑपरेटर है वो एक साथ बाइंग करके फिर उसको किसी भी भाव पे पहुंचा सकता है, ठीक है। क्योंकि गवर्नमेंट अगर सेलिंग आती है तो गवर्नमेंट तो प्रमोटर था वो तो बेचने से रहा, तो वो नहीं बेचेगा, तो यहाँ पे क्या होने वाला है, जो ऑपरेटर है वो अपना काम कर सकता है किसी भी साइड में उसको मूवमेंट करा करके। उन कंपनियों के अंदर म्यूचुअल फंड की भी बहुत कम हिस्सेदारी है और जो हिस्सेदारी है लगभग आप देखोगे पब्लिक की हिस्सेदारी ज्यादा है, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम कर रही हैं और यहाँ पे इन कंपनियों से आपको सावधान रखना रहना है। कौन सी कंपनियां हैं तो उनके अंदर आप देखोगे कि स्कूटर्स इंडिया है, उसके अंदर 97.75% प्रमोटर के पास है, यानी कि ये जो कॉलम है वो लगभग आप देखोगे कि गवर्नमेंट के पास है ये इतनी हिस्सेदारी, और यहाँ पे फंड्स हैं जो म्यूचुअल फंड है उनके पास इतनी हिस्सेदारी है, ये बहुत कम है। और पब्लिक के पास देखोगे तो ये इतनी प्रकार की हिस्सेदारी है पब्लिक के पास है। जो ये पब्लिक के पास हिस्सेदारी है वो बहुत कम है, और ये जो हिस्सेदारी है इसको यहाँ पे आसानी से 15-20 करोड़ रुपए से कंपनी को यहाँ पे ऊपर नीचे करवाया जा सकता है, क्योंकि जो पब्लिक शेयर होल्डिंग है या जो फ्लोटिंग शेयर है वो कम है, ट्रेडेबल शेयर है वो कम है, ठीक है। अब देखो यूको बैंक है, उसके अंदर भी यहाँ पे ये खेल चल रहा है। सेंट्रल बैंक है, उसके अंदर भी यहाँ पे फ्लोटिंग शेयर कम है। Andrew Yule, HMT, KIOCL, PSV, FACT, FACT जिसको ITI, IOB, Indian Overseas Bank, MMTC, MRPL, ITDC, ये कंपनियों के अंदर यहाँ पे फ्लोटिंग शेयर्स कम है, कंटिन्यूअसली यहाँ पे प्रॉफिट नहीं कर रही है, रेवेन्यू ग्रोथ नहीं है, फिर भी ये कंपनियां हैं वो यहाँ पे रिटर्न दे रही है, डबल हो चुकी हैं और पिछले 6-7 महीनों में 30% से ऊपर का रिटर्न दे चुकी हैं। तो क्यों दे चुकी हैं जब इनके अंदर कुछ हो ही नहीं रहा है? तो यहाँ पे आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि डिफ्रेंशिएट करके रखना पड़ेगा कि जो अच्छी कंपनियां हैं PSU कंपनियां, उनके यहाँ पे उनके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है और उनकी आड़ में ऐसी कंपनियों को ऑपरेटर हैं वो ऑपरेट करते हैं, क्योंकि जो नॉर्मल जनता है या पब्लिक है उसको पता ही नहीं है, वो ये आ जाते हैं कि PSU कंपनी है तो इसको बाइंग कर लो, बाइंग कर लो, लेकिन आपको ध्यान रखना होता है कि किस प्रकार की PSU कंपनी है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहूंगा कि आप यहाँ पे देखो कि जैसे ITI मैंने अभी आपको नाम लिया, ठीक है, तो ये कंपनी है छब्बीस हजार चार सौ अट्ठावन करोड़, करोड़ के मार्केट कैप की। अब यहां पे आप देखोगे कि जो प्रॉफिट लॉस जो स्टेटमेंट है इसके अंदर आप देखो, यहाँ पे कंपनी के अंदर ये देखो, यहाँ पे ग्रोथ है ही नहीं, सेल्स के अंदर बहुत कम ग्रोथ है यहाँ पे। और यहाँ पे आप देखोगे ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो कामकाजी मुनाफा है वो लगातार यहाँ पे माइनस के अंदर ही चल रही है कंपनी। और यहाँ पे प्रॉफिट जो ओवरऑल प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट, वो भी देखोगे तो कंटिन्यूअसली यहाँ पे नेगेटिव में है, लॉस कर रही है। तो फिर ये लॉस कर रही है, रेवेन्यू ग्रोथ नहीं है, फिर ये क्यों बढ़ रही है? तो इसका वही रीजन है, आपको यहाँ पे सावधानी रखनी है, यहां से निकल जाना है, आपका पैसा बचना चाहिए, चाहे आपके पैसे ना बने, ठीक है, आप कम खा लो लेकिन आपका पैसा बचना चाहिए। दूसरी कंपनी देखो, यहाँ पे स्कूटर्स इंडिया को आप देख लो, 290 करोड़ का मार्केट कैप है, प्रॉफिट आप इसको देखोगे यहाँ पे सेल्स हो ही नहीं रही है, यहाँ पे खत्म हो चुकी है कंपनी, ठीक है, सेल्स ही नहीं है, ठीक है। और कंपनियां जो यहाँ पे जो MMTC है, ठीक है, इन कंपनियों को यहाँ पे जो क्या नाम है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, वो बेचना भी चाह रही है। इसके अंदर देखोगे तो यहाँ पे भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो खत्म है, जीरो है। इसके बाद में यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी खत्म है, फिर भी कंपनियां हैं यहाँ पे रिटर्न दे रही हैं। इसके बाद में सेंट्रल बैंक को आप देखोगे तो सेंट्रल बैंक को आप देखो यहाँ पे यहाँ पे जो इसका यहाँ पे रेवेन्यू है वो बहुत कम इंक्रीज हो रहा है। हालांकि यहाँ पे आप देखोगे लास्ट के अंदर इस दो क्वार्टर के अंदर थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, लेकिन ये भी बहुत कम हुआ है। और अभी भी सेंट्रल बैंक को यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो फाइनेंसिंग प्रॉफिट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करोगे तो यहाँ पे सेंट्रल बैंक है कंटिन्यूअसली लॉस के अंदर चल रहा है, तो ये चीज भी आपको ध्यान में होनी चाहिए। और यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो पिछला दो तीन क्वार्टर है, ठीक है, वहां से इसके अंदर थोड़ा प्रॉफिट बनना शुरू हुआ है, लेकिन फिर भी इस बैंक से आपको सावधानी बरतनी है। एमएमटीसी को आप देखोगे तो ये भी कंपनी है, इसको भी आप देखो यहाँ पे भी आपको जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो खत्म हो चुकी है, सड़सठ हजार, बत्तीस हजार, अट्ठाईस हजार और ये घट करके फिर पूरा आ गया और अभी बहुत कम है। और इसका जो डेटा है यहाँ तक ही आप देखोगे कि यो, ये वाला जो डेटा है पैंतीस सौ करोड़ में से सत्रह सौ छियासठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट नहीं हो सकता, तो इस चीज को छोड़ेगा। यहाँ पे दो हज़ार बाईस तक आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखो कि कंपनी है कंटिन्यूअसली लॉस मेकिंग कंपनी है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट इनके नहीं हो रहा है, फिर भी ये कंपनियां चल रही हैं। इसी प्रकार से आपको कंपनियां देखनी है। ITDC को आप देखोगे वो भी इसी प्रकार की कंपनी है, लेकिन उसके अंदर आप देखोगे कि वो यहाँ पे अशोका जो होटल है चाणक्यपुरी दिल्ली के अंदर, उसकी अशोका होटल की कीमत ही है वो पंद्रह हजार करोड़ की कम है। और यहाँ पे उस वजह से लैंड बैंक है उसके पास बहुत अच्छा, तो उसको कंपनी को तो आप फिर भी रख सकते हो। बाकी कंपनियां मुझे यहाँ पे नहीं लगती है कि वो कुछ अच्छा करेंगी और इनके अंदर ऑपरेटर है वो ऑपरेट कर रहा है, तो इनके कंपनियों के नाम मैंने बताए, उनके अंदर आपको सावधानी बरतनी है, आपको इनमें नहीं फंसना है, अच्छी कंपनियों के अंदर जाना है, अच्छी कंपनियों में आपको इन्वेस्ट करना है। ऐसे कंपनियों PSU थीम के पीछे नहीं भागना है जिनके अंदर ऑपरेटर अपना गेम चला रहा है, ठीक है। आपको देखना होता है कि प्रमोटर की जो हिस्सेदारी है कम से कम 75-80% के बिलो होनी ही चाहिए, तभी आपको उसके अंदर यहाँ पे ध्यान रखना है प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू ग्रोथ होनी चाहिए, तभी आप कंपनी के अंदर यहाँ पे इन्वेस्ट है वो करोगे। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है कि आज से आप ऐसी कोई भी कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे या ट्रेडिंग भी नहीं करोगे जो कंपनी कंटिन्यूअसली लॉस मेकिंग है, रेवेन्यू ग्रोथ ही नहीं दिखा रही है। दो चीजें पकड़ लीजिए, रेवेन्यू ग्रोथ नहीं दिखा रही है और लॉस मेकिंग कंपनी है, उसको आपको नहीं छेड़ना है, कुछ भी हो जाए चाहिए, ठीक है, तभी आप यहाँ पे पैसा अपना बचा सकते हो। तो आशा करता हूं जो वीडियो में आपको जानकारी दी गई है वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.